हेलो एवरीवन, आज हम लोग बात करने जा रहे हैं SSTF scheduling के बारे में, shortest seek time first scheduling algorithm के बारे में हम लोग बात करेंगे। तो क्वेश्चन गिवन है हम लोग को, a disk contain 200 track 0 to 199 और request contain track number 82, 170, 43, 140, 24, 16 and 190 हम लोग को रिक्वेस्ट ट्रैक दिया है, गिवन है। और current head position is 50, current head position दिया है, मतलब एक हम हमारे लोग के पास ट्रैक है जो 0 से 199 तक है, ठीक। और करंट हेड पोजीशन हम लोग को गिवन है 50 गिवन है, 50 यहाँ होगा आसपास, ये हमारे क्या है, करंट हेड पोजीशन है। तो शॉर्टेस्ट Seek Time First ये हो, ये शेड्यूलिंग में कहता क्या है कि जो हमारे हेड पोजीशन है वहाँ से सीक टाइम जो नंबर होगा, रिक्वेस्ट कंटेंट ट्रैक में जो नंबर दिया हो वो उसका ऐसा नंबर चूज़ करेंगे जिसका सीक टाइम सबसे कम होगा। मतलब 50, आप ऐसे भी कह सकते हैं कि ऐसी वैल्यू चूज़ करेंगे जो 50 के सबसे नियरेस्ट वैल्यू होगी, चाहे डिसेंडिंग मतलब मूव करेंगे इस डायरेक्शन में, चाहे इस डायरेक्शन में, चाहे इस डायरेक्शन में। अगर इस डायरेक्शन में मूव कर रहे हैं तो सबसे नियरेस्ट वैल्यू मिलनी चाहिए, सबसे नियरेस्ट, ऐसा नहीं कि सबसे छोटी वैल्यू नहीं, सबसे नियरेस्ट वैल्यू कौन सी आएगी 50 के, मतलब आ, अगर इस डायरेक्शन में मूव कर रहे हैं तो 50 के जो ग्रेटर वैल्यू सबसे नियरेस्ट वैल्यू कौन सी होगी जो हमारे क्वेश्चन में जो गिवन होगी। और अगर 50 से लेस तरफ है, लेफ्ट साइड है तो सबसे नियरेस्ट वैल्यू कौन सी होगी, लेस देन में, ठीक। अब बात करते हैं 50 हमारा करंट पोजीशन। अब ये चेक करेंगे, क्वेश्चन हमको गिवन है, ये क्वेश्चन हमको रिक्वेस्ट ट्रैक हम लोग को गिवन है। अब ये इसमें से चेक करेंगे सबसे नियरेस्ट, सबसे सीक टाइम किसका है 50 के पास, मतलब 50 के पास कौन सी वैल्यू आएगी, ठीक। अब यहाँ देखिए 50 के पास अगर हम लोग ग्रेटर की बात करें तो 82 आएगी और अगर लेस देन की बात करें 43 आएगी, ठीक। अब हम लोग ये करेंगे, चेक करेंगे कि हम लोग किसकी और मूव करना है, किस साइड मूव करेंगे। बट अब इसमें हम चेक करेंगे क्या है कि किसका सीक टाइम सबसे कम है। अगर मान लीजिए अगर हम 50 से ग्रेटर वैल्यू तरफ जाते हैं तो 82 मिलेगा। अगर हम चेक करें 82 माइनस 50 तो ये अप्रॉक्स 32 आएगा, तो एक सीक टाइम किसका आ गया, 32 आया। अगर हम लोग इस डायरेक्शन मूव करते हैं तो सीक टाइम कितना मिलेगा, 50 माइनस 43, सीक टाइम मिल रहा है 7, मतलब 7 हमारा सीक टाइम सबसे लेस है। मतलब 43 अगर इस डायरेक्शन मूव करेंगे तो हम लोग को सबसे नियरेस्ट वैल्यू कौन सी मिलेगी, 43। अब हम लोग को ये फिक्स हो गया कि हम लोग इस डायरेक्शन में मूव करेंगे, तो इस डायरेक्शन में जब मूव करेंगे तो हम लोग को सबसे नियरेस्ट वैल्यू कौन सी मिलेगी, 43। यहाँ पर 43 के हम लोग पास आ गए हैं और इसको हम लोग ने विजिट कर लिया। अब इसका जो सीक टाइम है वो कै-, कैसे कैलकुलेट करेंगे, सोर्स माइनस डेस्टिनेशन। तो वही हम लोग ने कैलकुलेट कर लिया और हमको सीक टाइम कितना निकल गया है, 7। 7 सबसे कम सीक टाइम है, इसीलिए हम लोग ने 43 को ये नियरेस्ट है किसके, 50 के, तो इसलिए हम लोग 43 की ओर मूव कर गए हैं। अब हम लोग 43 पहुंच गए हैं, ठीक। अब 43 पे देखेंगे सबसे नियरेस्ट वैल्यू कौन सी है, ठीक। 43 पे नियरेस्ट वैल्यू कौन सी होगी, क्वेश्चन में देखिए 24 है और 16, और सब कौन सी वैल्यू होगी इसमें से, 24 वैल्यू होगी, ठीक। तो 24 यहाँ आएगा, ठीक। और 43 से हम लोगों ने मूव किया कहाँ, 24 की ओर, यहाँ पहुँच गए। अब 50 माइनस 43, इसका सीक टाइम कितना था, 7 था। अब कैलकुलेट करेंगे कि सीक टाइम इसका चेक करें, 43 माइनस 24 का सीक टाइम कितना होगा, 919, 19 आएगा, ठीक। क्या कितना सीक टाइम आ गया, 19 आ गया। अगर हम लोग 16 लेते तो सीक टाइम 19 से ज़्यादा आता, तो 24 नियरेस्ट है किसके, 43 के। अब हम लोग पहुंच गए हैं यहाँ पे, 24 पहुंच गए। अब 24 पर देखिएगा सबसे नियरेस्ट वैल्यू कौन सी 24 के, 24 की नियरेस्ट वैल्यू कौन सी है, 16 है। तो हम लोग यहाँ पे 16 तक मार्क कर देंगे और सिक्स, 24 से स्टार्ट करेंगे 16 तक और हम लोग को 16 मिल जाएगा, ठीक। अब हम लोग देखिए इस डायरेक्शन में हमने सारी वैल्यू कवर कर ली हैं। अगर हम लोग बात करें लेस इस डायरेक्शन में सारी के वैल्यू कवर कर दी। फोर्टी, 50 के नियरेस्ट वैल्यू कौन सी थी, 43 थी, जिसका सीक टाइम था 7। उसके बाद 43 के पास कौन सी वैल्यू थी सबसे नियरेस्ट, 24 थी, उसका सीक टाइम 19 था। उस, उसी तरह हम लोगों ने 24 से स्टार्ट किया था, 16 हमारी नियरेस्ट वैल्यू मिली थी, क्वेश्चन में गिवन था 16, और हम लोग वहाँ पे पहुँच गए। अब देखिए जो हमारे पास अब वैल्यू बची वो उसमें से क्या है, 82 बची, 170 बची और 140 बची और 190 बची, ठीक। अब देखिए 16 से हम लोग मूव करेंगे कहाँ की ओर, सबसे नियरेस्ट वैल्यू कौन सी है इस गिवन क्वेश्चन में देखिए सबसे नियरेस्ट वैल्यू कौन सी मिलेगी, 82 मिलेगी अगर 16 से हम लोग मूव करेंगे। और 82 कहाँ है, 50 से बड़ा, मतलब यहाँ पे हमको 82 मिलेगा। तो हम लोग यहाँ से मूव कर जाएंगे 82 की ओर।
ये हमको यहाँ पे 82 मिल गया। अब हम लोग ये चेक करेंगे 82 पे ये हमारा डेस्टिनेशन यहाँ पहुँच गया। अब ये चेक करेंगे, अगर Seek Time आपको निकालना हो कैसे निकालेंगे, सोर्स माइनस डेस्टिनेशन या डेस्टिनेशन माइनस सोर्स भी कर सकते हैं। मतलब 82 माइनस 16 आप करेंगे तो आपको Seek Time इसका मिल जाएगा। ठीक, अब हम लोग 82 टू पे पहुँच गए हैं। अब हम लोग ये चेक करेंगे कि 82 के पास कौन सी नियरेस्ट वैल्यू है। तो 82 के पास कौन सी नियरेस्ट वैल्यू आएगी, जाहिर सी बात है कि 140 हमारी नियरेस्ट वैल्यू आएगी। तो 140 हमारी यहाँ होगी, तो, तो 82 से मूव करेंगे 140 की ओर, ठीक, और हम इसको कवर कर लेंगे। ठीक, अब हम लोग यहाँ पहुँच गए 140 पे। अब हम लोग ये चेक करेंगे कि 140 के पास कौन सी नियरेस्ट वैल्यू आएगी, ग्रेट। ठीक, तो 140 के पास कौन सी ग्रेटर आएगी, 170 है, तो हम लोग 170 को यहाँ मार्क कर देंगे और मूव कर जाएंगे। ठीक, अब ये चेक करेंगे कि 170 के नियरेस्ट वैल्यू कौन सी होगी। अब हमारा 82 कवर हो गया, 170 कवर हो गया, 140 कवर हो गया, अब बचा क्या 190। क्वेश्चन में यही गिवन है, हमारे नियरेस्ट वैल्यू क्या होगी, 190 होगी। ठीक, तो हम लोग 170 से स्टार्ट करेंगे और, और 190 को कवर कर लेंगे। ये हमारा शॉर्टेस्ट Seek Time First का क्वेश्चन है, हम लोगों ने कवर कर लिया। अगर आपसे पूछा जाए कि Seek Time अगर भी कैलकुलेट करिए तो Seek Time कैसे कैलकुलेट करेंगे, हमने 50 से स्टार्ट किया था, सबसे नियरेस्ट वैल्यू को विजिट किया था, सबसे नियरेस्ट वैल्यू होती है 43 थी, तो हमने 50 माइनस 43 किया, Seek Time हमको निकल आया। ठीक, इसी तरह हम लोग कहाँ पहुँच गए थे, 43 पहुँच गए थे, और उसके बाद 43 की पास तो सबसे नियरेस्ट वैल्यू को हम लोगों ने विजिट किया था, तो नियरेस्ट वैल्यू 24 मिली थी। अगर इसको Seek Time निकालेंगे तो 43 माइनस 24 हम लोग उसको कैलकुलेट कर लेंगे, Seek Time निकल आएगा। उसी तरह 24 के पास आ गए थे, और 24 के पास कौन सी नियरेस्ट वैल्यू तो हमने थी, 16 हमको नियरेस्ट वैल्यू मिली थी, तो इसका Seek Time कैसे निकालेंगे, 24 माइनस 16, तो हमको Seek Time इसका मिल जाएगा। उसी तरह हम लोगों ने 16 पे पहुंच के 16 के पास और कौन सी वैल्यू बच गई थी इसमें, 82 बच गई थी, 170 बच गई थी, 140 और 190। अगर हम ये देखें कि 16 के पास नियरेस्ट वैल्यू कौन सी होगी, 16 अगर इस कंडीशन के हिसाब से देखें, क्वेश्चन के हिसाब से, तो 82 सबसे पास वैल्यू होगी 16 के, तो हम लोग 82 पहुंच गए हैं। ठीक, विजिट कर लिया। अगर सीक वैल्यू निकालनी हो तो 82 माइनस 16 कर देंगे, हमारी वैल्यू Seek Time निकल आएगा। ठीक, उसी तरह 82 से हमने चेक किया था नियरेस्ट वैल्यू कौन सी थी, 140 थी, उसका Seek Time हम लोगों ने निकाल लिया था। इसी तरह सबका हम लोग Seek Time निकाल लेंगे। शॉर्टेस्ट Seek Time मतलब ये नहीं कि सबसे शॉर्टेस्ट वैल्यू लेंगे, ये मतलब नहीं, जिसका Seek Time मतलब सोर्स माइनस डेस्टिनेशन करेंगे और जिसका सबसे कम Seek Time आएगा उसी को हम लोग लेंगे। मतलब अगर हम 50 से, आपको बताया था, अगर 50 से हम लोग खड़े थे, अभी चेक करेंगे दो वैल्यू नियरेस्ट मिल रही थी, कौन सी, अगर 50 से ग्रेटर ले लेते थे तो 82 मिल रही थी और अगर लेस में जा रहा था तो 43 वैल्यू मिल रही थी, ठीक। बट हम ऐ-, ऐसी वैल्यू चूज़ करेंगे जिसका सीक टाइम सबसे कम होगा, इसीलिए हम लोगों ने सीक टाइम निकाल लिया था। कैसे, 82 माइनस 50 से और 50 माइनस 43 थे, तो हम लोग को सीक टाइम इसका कम मिला था, किसका, 43 का, तो हम लोग 50 की तरफ मूव कर गए थे, ठीक। इसी तरह ये पूरा कैलकुलेट होगा। अब निकाल लेते हैं टोटल नंबर ऑफ ट्रैक हमने कितने मिले हमको, टोटल नंबर ऑफ ट्रैक कितने हैं, ठीक। क्या निकालेंगे, total number of track. Total number of track कैसे निकालेंगे, दो मेथड होते हैं, एक इजी वे का और दूसरा वेरी इजी वे। तो पहले सबसे इजी वे बताते हैं, very easy way, very very easy way. तो ये देखिए हम लोगों ने 50 से स्टार्ट किया था और लास्ट ट्रैक कहाँ विजिट किया था, एक डायरेक्शन में, एक डायरेक्शन में लोग मूव किया था। लास्ट ट्रैक कौन सा था, 16। तो 50 माइनस 16 प्लस उसके बाद हम लोग ने 16 से स्टार्ट किया था और लास्ट ट्रैक कहाँ तक गए थे हम लोग, 190 तक गए थे। तो 190 माइनस 16, इसको अगर कैलकुलेट करेंगे जो आंसर आएगा हमारा 208, हमारा ये टोटल नंबर ऑफ ट्रैक निकल आया है, ठीक। अब बात करते हैं इजी वे, ठीक। क्या करेंगे, अब हम लोग एक एक ट्रैक लेंगे, एक एक ट्रैक का निकालेंगे। कैसे, 50 से स्टार्ट किया था, उसके बाद कहाँ गए थे, 43 पे गए थे, तो 50 माइनस 43 प्लस उसके बाद 43 से स्टार्ट किया था, 24 पे गए थे, तो 43 माइनस 24 प्लस फिर 24 से स्टार्ट किया था, 16 पे गए थे, तो 24 माइनस 16 प्लस और 16 से स्टार्ट किया था, वो कहाँ पहुँचे थे, 82 पे, तो 82 माइनस 16 प्लस 82 से फिर स्टार्ट किया था, कहाँ तक गए थे, 140 तक, तो 140 माइनस 82 प्लस फिर 140 से स्टार्ट किया था और कहाँ तक गए थे, 170 तक, तो 170 माइनस 140 प्लस फिर 170 से स्टार्ट किया था, कहाँ तक गए थे, 190 तक, तो 190 माइनस 170, इसको अगर कैलकुलेट करेंगे तो हमारा आंसर आएगा 208। ये क्या है, टोटल नंबर ऑफ ट्रैक। ये हमारा SSTF scheduling हो गई कंप्लीट। Thank you everyone.